Andaman nicobar islands 572 यानी 572 खूबसूरत द्वीपों का समूह है। यह बंगाल की खाड़ी में चारों तरफ समुंदर के बीच में स्थित छोटे-छोटे द्वीपों का समूह है। और जब भी आप अंडमान आएंगे, चाहे वह शिप से हो या फिर फ्लाइट से, सबसे पहले आपको portblair में ही लैंड करना होगा। और आपको शिप जो है कोलकाता, वाइजाग और चेन्नई से मिल जाएगी। और फ्लाइट चेन्नई, वाइजाग, बेंगलोर, कोलकाता और दिल्ली से आपको डायरेक्ट फ्लाइट अंडमान यानी portblair के लिए मिल जाएगी। तो आपको पहले portblair में ही होटल बुक करना होगा। मैं एक वीडियो जर्नी के ऊपर बनाने वाला हूँ कि आपकी आप जो है कैसे portblair के लिए जर्नी कर सकते हैं। और यहाँ portblair में आसपास कई ऐतिहासिक और ख़ूबसूरत घूमने की जगह है, लेकिन सबसे ऐतिहासिक और दिल को छू लेने वाली जगह Cellular jail है। आप अंडमान आकर Cellular jail आपने अगर नहीं देखा तो मतलब आपने कुछ भी नहीं देखा। यह हिंदुस्तान के वीर स्वतंत्रता सेनानियों की बलिदान की यादें हैं। लेकिन आज मैं आपको अपने carbyn cove beach के रास्ते में मिली दो रोचक चीज़ें दिखाने वाला हूं। carbyn cove portblair सिटी का सबसे नज़दीकी खूबसूरत बीच है, लगभग सिटी से तीन किलोमीटर के फासले पर। सीज़न में यह बीच टूरिस्टों से भरा रहता है। तो मैं आज carbyn cove की तरफ सुबह सवेरे ही जा रहा हूँ। इस वक्त लॉकडाउन नहीं हुआ है, वरना carbyn cove या फिर बाहर घूमना बिल्कुल भी मना है और बीच तो पूरी तरह बंद हो जाती है। और अर्ली मॉर्निंग बीच खाली भी रहता है। तो आप जब भी carbyn cove जाए तो उसके दो रास्ते हैं। अगर आप सिटी अबरडीन बाज़ार से निकले, लेकिन आप नेताजी स्टेडियम की तरफ से जाए कि इस रूट में एक तो ट्रैफिक भी कम होता है और दूसरा जो है आपको नज़ारा बहुत खूबसूरत मिलता है कि आपको समुंदर और समुंदर का किनारा और शुद्ध हवा जो है ज़्यादा मिलता है। वैसे पूरे अंडमान निकोबार में आपको शुद्ध हवा ही मिलेगी। तो ऑन द वे मज़ार के सामने मैंने देखा कि एक गाय समुंदर में लहरों के बीच खड़ी है, बिल्कुल अकेली। ना उन्हें लहरों का कोई असर हो रहा है और ना अकेलेपन से वह भयभीत है। तो मैंने सोचा कि गाय तो खारा पानी पीती नहीं और ना ही गाय मछली पकड़ती है और ना ही गाय मछली खाती है, फिर यह समुंदर में अकेली क्या कर रही है कि इसे लहरों से डर भी नहीं लगता। अब इसकी वजह, इसका नतीजा आप ही निकालें। अब आप ही comment करके बताइए कि यह गाय यहाँ पर क्यों खड़ी है। मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मैं चला आगे।
और मैं carbyn पहुंचने ही वाला हूं और मैंने देखा कि carbyn पहुंचते ही मुझे बहुत प्यारी चीज़ नज़र आई। कुछ नौजवान समुंदर में बैक फ्लिप मार रहे थे। सब कलाकार थे। मैं तो उनके जंप को देखकर खुश हो गया। तो आप भी देखिए और आप भी उनके इस करतब का मज़ा लीजिए। और इसी तरह की वीडियो को देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस लिंक को अपने सोशल मीडिया अकाउंट जैसे व्हाट्सएप, फेसबुक वगैरह में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks a lot.